हेलो स्टूडेंट्स, तो आज के इस क्लास में हम करने वाले हैं slope of a straight line. अब ये slope of a straight line की होता क्या होता है, क्योंकि जो पिछला टॉपिक था जिसमें हमने Distance Formula पढ़ा, Section Formula पढ़ा, मिड पॉइंट फार्मूला, ये सब आप टेंथ क्लास में भी पढ़ चुके हैं, तो वो आपके लिए कुछ नया टॉपिक नहीं था। लेकिन जब हम स्लोप की बात करेंगे तो ये टॉपिक आपके लिए थोड़ा सा नया है। तो जैसा कि स्लोप का मतलब होता है, अगर हम इंग्लिश लैंग्वेज की बात करें तो स्लोप का मतलब होता है ढलान। जैसे सपोज आप हम एक फिगर लेते हैं कि एक लाइन इस तरीके से है, फिर ये लाइन एकदम ऐसे चलेगी। तो यहाँ पर क्या हो रहा है, जब हम इस लाइन की बात कर रहे हैं तो इसका जो स्लोप है वो कम है। जैसे आपने स्लाइड देखी होगी अक्सर, जो स्लाइड होती है, स्लाइड में जैसे आप ऐसे फिसलते हुए जाते हैं जूम, तो उसमें क्या होता है, अगर स्लाइड की जो यहाँ पर स्टीपनेस है वो थोड़ी कम होती है तो उसमें कम मज़ा आता है, लेकिन अगर उसकी स्टीपनेस थोड़ी सी ज़्यादा हो जाए तो उसमें ज़्यादा एक्साइटमेंट होती है, ज़्यादा आपको मज़ा आता है। तो यहाँ पर स्लोप का मतलब भी बेसिकली वही है। और मैथमेटिकल टर्म में भी समझेंगे कि स्लोप क्या होता है, लेकिन हम नॉर्मल भाषा में अगर बात करें कि ये लाइन कितना इसकी स्टीपनेस है, उसी को हम स्लोप बोलते हैं। ठीक है, अगर इस लाइन का हम स्लोप देखेंगे, अगर हम इस लाइन का स्लोप देखेंगे तो इसके मुकाबले ये लाइन ऐसे है, तो इसका स्लोप ज़्यादा है, इसका स्लोप कम है। इसमें आप अगर आप ऊपर यहाँ बैठेंगे, यहाँ से आप स्लाइड करेंगे तो एकदम से नीचे आएंगे। इसमें अगर आप बैठेंगे तो स्लाइड करते करते शायद बीच में रुक भी जाएं। अब हम मैथमेटिकली बात करते हैं भाई स्लोप क्या होता है। तो अगर हम अलग अलग कुछ सिचुएशंस लेते हैं, मान लो आपके पास एक ये सिचुएशन है, ये आपके एक्सिस हो गए दोनों, X axis and Y axis. एक लाइन आपकी इस तरीके से पास कर रही है। तो सपोज ये Straight Lines के ऊपर आप कोई दो पॉइंट ले लेते हैं, एक पॉइंट ये है आपका और एक पॉइंट ये है। यहाँ से आपको इस पॉइंट तक पहुँचना है। अब यहाँ से इस पॉइंट तक पहुँचने के लिए आपके पास दो तरीके हैं। एक ये तरीका है कि आप सीधा ऐसे जा रहे हैं, एक तरीका ये है कि आप ऐसे गए और फिर आप ऐसे गए। तो ये वाला जो डिस्टेंस है मैं इसको मान लेता हूँ ए और इसको मान लेता हूँ बी। आप पहले ऐसे अपवर्ड डायरेक्शन में जाएंगे ए पर, फिर उसके बाद यहाँ पहुँचने के लिए आप बी पे जाएंगे। तो ये जो इन दोनों टर्म्स की जो रेशो होती है उसी को हम बोलते हैं इसका स्लोप। तो अगर हम इस लाइन के स्लोप की बात करें तो ये स्लोप क्या होगा इसका, ए अपॉन बी। ठीक है, अब यहां पर आप देख रहे हो कि ये ए जो है ऊपर की तरफ जा रहा है, अपवर्ड डायरेक्शन में जा रहा है, that means इसकी वैल्यू क्या होगी, पॉजिटिव होगी। उसके बाद अब यहाँ पहुंचने के बाद अब ये किस तरफ मूव कर रहा है, राइट हैंड साइड में मूव कर रहा है, तो इसकी वैल्यू भी पॉजिटिव होगी। पॉजिटिव अपॉन पॉजिटिव, यानी जो आपका स्लोप है उसकी वैल्यू पॉजिटिव आएगी। अगर हम दूसरा केस लेते हैं, मान लो लाइन आपकी इस तरह से ना होकर लाइन आपकी इस तरीके से है, तो उस केस में क्या होगा, मान लो ये आपका पॉइंट है, एक, एक पॉइंट ये है आपका। अब आप ऐसे जा रहे हैं ऊपर, ये ए हो गया और यहाँ पर आने के बाद ये इधर जा रहे हैं, तो स्लोप तो वही आए, आएगा आपकी इन दोनों की जो रेशो है। लेकिन यहाँ पर क्या हो रहा है, जब आप ऊपर की तरफ जा रहे हैं तो ए तो आपका पॉजिटिव आ गया, लेकिन जो बी है आपका वो नेगेटिव आ गया। तो ये पॉजिटिव है, ये नेगेटिव है, यानी ओवरऑल वैल्यू क्या आ गई हमारी, नेगेटिव। तो इस केस में जो स्लोप है आपका वो नेगेटिव आ गया, यानी स्लोप हमारा पॉजिटिव भी आ सकता है और स्लोप नेगेटिव भी आ सकता है और स्लोप ज़ीरो भी आ सकता है। ज़ीरो कैसे आएगा इसको भी समझ लेते हैं। मान लो आपके पास सिचुएशन अब कैसी है, अब आपकी जो लाइन है वो एक्स एक्सिस के पैरेलल है, इस तरीके से लाइन है। अब इसमें अगर आप कोई दो पॉइंट लेते हो, ये दो पॉइंट अगर आप लेते हैं तो इसमें आपको ऊपर तो कहीं जाना ही नहीं है ना, ए तो इसमें ख़त्म हो गया, ए तो अब है ही नहीं। आपको क्या करना है, सिर्फ इस पॉइंट से इस पॉइंट तक पहुंचना है, यानी जो बी है उसकी वैल्यू तो आपके पास है, लेकिन जो ए है उसकी वैल्यू नहीं है। तो इसका जब हम स्लोप निकालेंगे तो इसका स्लोप क्या हो जाएगा, क्योंकि ए की वैल्यू नहीं है तो ये हो जाएगा zero upon B, that means slope आ गया ज़ीरो। लेकिन अगर सिचुएशन ऐसे हो जाए कि लाइन ऐसे ना हो कि लाइन ऐसे जाए, यानी वाई एक्सिस के पैरेलल जाए, तो क्या होगा? अगर आपके पास मान लो लाइन इस तरीके से है और पॉइंट आपका एक इधर है एक इधर है, अब आप जब यहाँ से इस पॉइंट तक जाएंगे तो आप सीधा डायरेक्टली चले जाएंगे, तो आपके पास ए की वैल्यू तो है और आप पहुँच गए यहाँ पर, तो यानी बी की वैल्यू क्या हो गई अब ज़ीरो हो गई। अब बी की वैल्यू ज़ीरो होने पर अब स्लोप क्या होगा, अब इस कंडीशन में अगर आप देखेंगे तो ए की वैल्यू तो आपके पास है लेकिन बी की वैल्यू ज़ीरो है। अब अगर ज़ीरो से किसी भी नंबर को आप डिवाइड करते हो तो क्या रिजल्ट आता है, नॉट डिफाइंड। तो यानी इस केस में स्लोप आपका नॉट डिफाइंड हो सकता है। यानी चारों कंडीशन को अगर हम देखें तो स्लोप पॉजिटिव भी हो सकता है, स्लोप नेगेटिव भी हो सकता है, स्लोप ज़ीरो भी हो सकता है और स्लोप नॉट डिफाइंड भी हो सकता है, डिपेंड ऑन द लाइन. अब यहाँ तक हमने समझ लिया स्लोप के बारे में, बेसिक समझ लिया कि स्लोप होता क्या है। लेकिन मैथमेटिकल टर्म्स में हम क्या करेंगे, हम उसमें ऐसे तो नहीं देखेंगे भाई ये लाइन ऐसे जा रही है ऐसे जा रही है तो स्लोप पॉजिटिव है नेगेटिव है, लेकिन स्लोप उसका होगा क्या, स्लोप हम उसको निकालेंगे कैसे, तो उसके लिए हम इस सिचुएशन को लेके चलते हैं। यही सिचुएशन सभी जगह एप्लीकेबल होगी। तो मैं अगर डिटेल में आपको थोड़ा समझा देता हूँ, फिर उसके बाद बात करते हैं। अब जैसे कि मैंने आपको बताया कि जो स्लोप है, स्लोप को नॉर्मली हम डिनोट करते हैं किससे, एम से डिनोट करते हैं, और स्लोप को ग्रेडियंट भी बोलते हैं।
ग्रेडियंट डिनोट करते हैं इसको एम से। तो एम की वैल्यू जैसे हमने यहाँ पर डिस्कस करा, एम की वैल्यू है ए अपॉन बी। अब ये ए है क्या, मान लो ये जो पॉइंट है आपका ये है x one and y one. अगर हम Coordinat Geometry की बात करें जो आपका टॉपिक है, क्योंकि जो स्लोप का बेसिक है खाली उससे हमें उसको समझ लिया हमने, वो अच्छी बात है, लेकिन जब क्वेश्चंस आप सॉल्व करेंगे तो आपको इन टर्म्स की ज़रूरत पड़ेगी। अब यहाँ से अगर हम ए के डिस्टेंस की बात करें तो ए कितना डिस्टेंस है, ये जो पॉइंट है आपका ये तो है वाई वन, यहाँ पर वाई की वैल्यू क्या है वाई वन। यहाँ से लेकर ओरिजिन से लेकर इस पॉइंट तक अगर आप देखोगे तो ये जो डिस्टेंस है ये क्या है आपका पूरा वाई टू, क्योंकि ये पॉइंट वाई टू है, और यहाँ तक ये वाला जो पॉइंट है ये पॉइंट है आपका वाई वन। हमें क्या करना है, ए की वैल्यू निकालनी है। तो ए की वैल्यू क्या बनी यहाँ पर, ए की वैल्यू बनेगी y two minus y one. ऐसे अगर आप बी की वैल्यू निकालोगे तो बी की वैल्यू बन जाएगी x two minus x one. इस वैल्यू को हम यहाँ पर पुट कर देते हैं तो आपका स्लोप का फार्मूला बन गया ये y two minus y one divided by x two minus x one. यानी किसी भी Straight Lines के जब आपको दो पॉइंट दे रखे हैं जहां से वो लाइन पास हो रही है तो उसका स्लोप निकालने के लिए आप ये वाला फार्मूला यूज करेंगे। अब स्लोप आपका पॉजिटिव आएगा नेगेटिव आएगा, जैसा कि हमने अभी बेसिक में समझा कि आपका स्लोप पॉजिटिव या नेगेटिव वो इन्हीं वैल्यू के ऊपर डिपेंड करेगा। साथ साथ अगर आपको मान लो पॉइंट नहीं दिए हुए, आपको ये दिया हुआ है कि ये लाइन एक्स एक्सिस के साथ मान लो इस तरीके से जा रही है और एक ये एंगल बना रही है यहाँ पर थीटा, तो इसका स्लोप क्या होगा। अब आपको इस केस में पॉइंट नहीं दिए जाएंगे, आपको सिर्फ एंगल दे दिया है, इसकी हेल्प से आपको स्लोप बताना है। अब इसको भी हम समझ लेते हैं कि इससे आप स्लोप का फार्मूला कैसे बनाते हैं। ये क्या आपके पास y two minus y one, ये क्या था हमारे पास ए। अगर हम इस ट्राइंगल की बात करें, अगर हम इस ट्राइंगल की बात करें, ये ट्राइंगल है आपके पास, ये ए है, ये बी है। मैं मान लेता हूं कि भाई ये वाला एंगल इसका, ये वाला एंगल इसका थीटा है, ठीक है, ये ए हो गया, ये बी हो गया, ये वाला एंगल थीटा है। अब ये वाली जो लाइन है ये क्योंकि इसके पैरेलल होगी एक्स एक्सिस के, तो ये वाला एंगल और ये वाला एंगल दोनों बराबर हो जाएंगे, ऑल्टरनेट एंगल, यानी ये वाला एंगल हो गया आपका थीटा। अगर हम ट्रिग्नोमेट्री पे चलें तो ये वाला एंगल जब थीटा होता है, जैसे आपने टेंथ क्लास में समझा था, तो ये तो आपका बेस बनेगा और ये परपेंडिकुलर बनेगा। तो perpendicular upon base, perpendicular upon base क्या होता है, ये होता है टेन थीटा के बराबर। यानी जब आपको थीटा दे रखा होगा, यानी ये दोनों पॉइंट नहीं दिए होंगे, तो स्लोप निकालने के लिए क्या करना है, आपको ये वाला फार्मूला यूज करना है, m equals to tan theta. तो ये किसी भी लाइन का स्लोप जब भी आप निकालेंगे तो आपके पास दो में से कोई एक चीज़ तो ज़रूर देगा भाई, कुछ ना कुछ तो देगा, स्लोप निकलवाना है तो उसे। तो वो क्या करेगा, या तो आपको एंगल दे देगा या फिर आपको दो पॉइंट देगा जहां से लाइन पास हो रही है।
तो उन दोनों ही केस में स्लोप आप दोनों तरीके से निकाल सकते हैं। अगर पॉइंट दिए हुए हैं तो स्लोप हम ऐसे निकालेंगे, अगर पॉइंट आपको ये एंगल दिया हुआ है तो आप स्लोप इस तरीके से निकालेंगे। अब यहाँ पर ये जो एंगल थीटा होता है ये जब भी एक्यूट होगा, इफ थीटा इज एक्यूट, तो उस केस में जो स्लोप होगा वो क्या आएगा, पॉजिटिव आएगा, ठीक है, क्योंकि जो टेन थीटा की वैल्यू होगी जीरो से लेकर 90 तक के बीच में, एक्यूट एंगल अगर है तो उसमें टेन थीटा की वैल्यू पॉजिटिव आती है। अगर थीटा ऑब्ट्यूज हो गया, ऑब्ट्यूज मतलब जैसा हमने अभी स्टार्टिंग में जो सेकंड वाला केस था वो ऑब्जर्व किया था, सेकंड वाला केस हमारा क्या था एक बार फिर से हम देख लेते हैं। सेकंड केस में क्या था, लाइन हमारी जो इस तरीके से पास हो रही थी, तो इस तरीके से जो यहाँ पर एंगल बन रहा है आपका, ये वाला एंगल ऑब्ट्यूस एंगल बनेगा। अच्छा, स्लोप के लिए चीज़ अब ध्यान रखेंगे, जो एंगल जब भी बनेगा वो कहाँ पर बनना चाहिए, with positive direction of X axis and in anti clockwise direction. ये जो प्योर मैथ्स आप पढ़ते हैं तो उसमें ज़्यादा डिटेल में ये चीज़ें समझाई जाती हैं, अप्लाइड में बहुत ज़्यादा नहीं है, तो आप बस इतना समझ लो कि जो एक्स एक्सिस की जो पॉजिटिव साइड होगी इस साइड, उसी साइड एंगल बनेगा इसका, और एंगल की जो डायरेक्शन है वो एंटी क्लॉकवाइज होगी। ये आपको ऐसे ही दी जाएगी, क्लॉकवाइज आपके में नहीं आएगी। तो यहाँ पर जो एंगल बनेगा आपको ये वाला एंगल नहीं लेना है, एंगल हमेशा इधर का ही लेना है, जो positive direction of X axis. तो ये वाला एंगल आपका क्या बन जाएगा, ऑब्ट्यूस एंगल बन जाएगा। और इस वाले केस में क्या होता है, स्लोप हमेशा नेगेटिव आएगा। और जब भी आपका जो एंगल है ये जीरो हो जाएगा, जीरो कब होगा, जब आपकी जो लाइन है एक्स एक्सिस के पैरेलल होगी। अब यहाँ पर तो ये लाइन एक्स एक्सिस को क्रॉस ही नहीं करेगी ना, एक्स एक्सिस को क्रॉस ही नहीं करेगी तो थीटा क्या हो जाएगा इसका, जीरो हो जाएगा। तो उस केस में क्या होगा, अगर थीटा आपका जीरो होता है तो उस केस में जो स्लोप है आपका वो जीरो हो जाएगा। अगर थीटा 90 डिग्री होता है, जैसा हमने पहले भी डिस्कस किया, इस केस में अगर थीटा आपका 90 डिग्री होता है तो स्लोप आपका नॉट डिफाइंड आएगा। तो ये चार केस स्लोप के होते हैं, उन चारों केस में एंगल के हिसाब से अगर आप देखेंगे, कई बार क्वेश्चन में बस इतना ही पूछा जाएगा आपसे कि इसका स्लोप पॉजिटिव है या नेगेटिव है, तो आपको बस एंगल देख के बता देना है कि वह स्लोप इसका पॉजिटिव है या नेगेटिव है या जीरो है या नॉट डिफाइंड है। जीरो से 90 के बीच में, जीरो नाइन्टी नहीं, जीरो से 90 के बीच में अगर आएगा तो आपका स्लोप पॉजिटिव होगा। अगर 90 से बड़ा हो गया, 180 से छोटा, तो स्लोप नेगेटिव हो गया। अगर आपका एंगल जीरो डिग्री है तो स्लोप भी जीरो है, एंगल 90 डिग्री है तो स्लोप नॉट डिफाइंड है। कई बार एमसीक्यूज में या जो वन मार्कर है उसमें इस तरह की चीज़ें पूछ ली जाती हैं, तो वो आपको सारा बेसिक अच्छी तरह से समझ में आ जाना चाहिए। और आई थिंक आपको स्लोप के बारे में अब पता चल गया होगा कि स्लोप क्या है और किस तरीके से आपको निकालना है। इसके कुछ क्वेश्चंस एक्सरसाइज में हम करेंगे। तो आज की इस वीडियो में इतना ही। Thanks to all of you.